नमस्का दोस्तों उधिक एप्टेर्स ऑफिटेर्स लिवी ट्रीप चानल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों बिहार स्टाफ सेलेक्शन की बोर्ड की ओर से एक नई वैकनसी निकल के फिर से आ चुकी है दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डीटेल्स में बात करेंगे चेल दोस्तों इसके बारे में पहले जान लेते हैं जेनरल मतलब एंड्रेजर्ब कैटर्गीरी फिर एडव्य एस एकनॉमिकली विकर्स सेक्ष्चन फिर एवीसी बिहार में वीसी नहीं होता एवीसी होता है एकनॉमिकली बैकवर्ड क्लास दोस्तों इसके लिए देख सकते हैं आप 675 ऑल स्टेट के लिए 675 उसके बाद दोस्तों अगर बिहार के हो सिर्फ बिहार के बिहार के रेसिडेंट हो तो उनके लिए 180 रुपे उनको देना पड़ेगा उसके बाद दोस्तों इस फॉर्म का जो स्टार्टिंग डेट है वो कब से दिया गया है दोस्तों आप से बेख सकते हैं को 20 छे अभी तक online नहीं हुआ है 20 से यानि जुन महिने का 20 से 10 से जुलाइ का 20 तक मतलब टोटल 1 महल यह दिया जाएगा उसके बाद दोस्तों जो is criteria है इसके बारे में जान लेते हैं इसको धियां से देखिए दोस्तो एज यहां दिया गया है 18-25 normal for all all candidates के लिए 18-25 यह normal age है इसके साथ-साथ दोस्तो मैंने यहां पे लिख के रखा है 18-2022 cut-off date इसका मतलब है दोस्तो एक तारीक 8 महिना 2022 तक आपका complete हो जाना चाहिए qualification qualification आपका complete हो जाना चाहिए इस date के हिसाब से उसके बाद दोस्तो जो relaxation है relaxation के बारे में देख लेता है relaxation हाँ relaxation यहां पे दोस्तो दिया गया है relaxation EBC के लिए जैसे आप देख सकता है 18 साल SCST के लिए 30 साल दोस्तो female, transgender इनके लिए 18 से 30 दोस्तो महिलाओ के लिए थोड़ी अच्छी छूट है यहां पे 30 साल तक दी जा रही है उसके बाद दोस्तो जो qualification है इस qualification क्या लगेगा इस फॉर्म को फिलप करने के लिए आपको 10 प्लस टू या आप कह सकता है 12 या दोस्तो 10 प्लस टू लेवल की कोई डिगर अगर आपके पास हो तो आप इसको apply कर पाईएगा दोस्तो इसका जो pay scale है pay level यहां देख सकते हैं pay level दिया गया है 21,700 से 69,100 रुपया दोस्तो इसका pay scale काफी बढ़िया है इसके बाद दोस्तो हम लोग height के बारे जान लेता है height दोस्तो यहां एक ठोट टेस्ट होगा इसको कहा जाता है PMT physical measurement test इस पे आपका height chest weight यह सर ना पाजाता है दोस्तो आपको इस form को fill up करने के लिए normally जो आपकी height होने चाहिए वो कितनी होने चाहिए जैसे कि आप देख सकते हैं UR यानि unreserved category EWS फिर EBC इनके लिए 165 cm for all Indian origin कोई भी हो 165 cm अगर आपके पास है तो आप इस form को easily apply कर पाईएगा height के मामले में उसके बाद दोस्तो अगर आप SCST के अंतरगत आते हैं सिर्ल का सिर्ल ट्राइब या पहाड़ी अंजल के तो दोस्तो आपके लिए आपका height में जो छूट है 5 cm कम है या घटा के देखिए 160 cm दी गई है उसके बाद दोस्तो अगर आप फीमेल है तो आपके लिए कितना है 155 cm दोस्तो अगर आप फीमेल है तो आपको 155 cm अगर आपके पास है तो आप eligible है height के मामले में उसके बाद दोस्तो आपका क्या ना पढ़ आएगा chest physical medallement में दोस्तो chest बहुत important role play करता है तो chest ना पढ़ जाता है UR EBC EWS इसके लिए है दोस्तो 81 normally आपका chest 81 cm होने चाहिए और फुला कर 86 cm 5 cm का अंतर आपको होने ही चाहिए SCST अगर आप अंतर भुक्त है तो 79 cm से 84 cm यानि नॉर्मल में 79 और फुलाने के बाद 84 आपको लगेगा फीमेल चेस्ट यहाँ पर मैंने नोक लिखके रखा है फीमेल के लिए chest measurement नहीं किया जाएगा और weight दोस्तो weight लेकिन measurement किया जाएगा weight के लिए आपको normally 48 के लिए आपकी होनी चाहिए बहुत जादा दुबले पतले नहीं होने से आपके आप यहाँ eligible नहीं होंगे उसके बाद दोस्तो others others मैंने यहाँ लिखके रखा है दोस्तो others के मामले में आप इसको समझ सकता है कि यह translator के बारे में हम लोग बात कर रहे है इनका फीमेल की तरह इनका भी same process रहेगा उसके बाद दोस्तो जो दोस्तो दोड़ है कितने किलोमेटर का दोड़ है कितना दूद तक आपको जाना है कितने marks मिलेंगे उस पे फिर दोस्तो गोला फेक फिर दोस्तो high jump उसके बारे में हम लोग आगे बात कर लेते हैं तो पहले तो selection process के बारे में जान लेते हैं किस तरीके से आपका exam कराया जाएगा सबसे पहले हम लोगों ने physical measurement test के बारे में पताया था कितने height लगेंगे उसके बाद दोस्तो जो selection process है part 1 part 1 में क्या रहेगा दोस्तो part 1 में आपके questions पूछे जाएगे वो भी OMR sheet में दोस्तो ये total exam आपके OMR pattern पे होगा online exam नहीं होगा तो पहले तो दोस्तो आपको questions पूछे जाएगे 100 questions में से 100 marks मिलेंगे और 2 घंटे का समय भी दिया जाएगा ये रहेगा दोस्तो qualifying base कैसा होगा इसका इस exam को आप किस तरह किसे तयारी कर सकते हैं दोस्तो सबसे अच्छा है class 10th basis पर ये exam होने वाला है पहले तो दोस्तो 10th level ये 30% qualifying है अगर 30% से नीचे आपका marks आते हैं तो आपको disqualify कर दिया जाएगा इस exam से तो पहले तो दोस्तो metric level question किस किस topics से आएगे किस किस subjects से आएगे देख लेते हैं दोस्तो जैसा कि पहला बिहार जैसे कि बिहार बोर्ड है Hindi must जाए आप आपको हिंदी पढ़ना होगा हिंदी उसके बाद दोस्तो कहाँ सकोष नागे English अंग्रेजी फिर maths 10th basis plus 10th level के जितने भी maths है आपको आनी चाहिए यहाँ पे physical science life science biology इन सब को मिला के यहाँ पे questions पूछे जाएंगे फिर दोस्तो GK यानि general knowledge and CA यानि current affairs national international दोनों को मिला के आपको questions पूछे जाएंगे दोस्तो इसके बाद जो running का process है running पे आप देख सकते हैं part 2 में running में क्या है पहले तो यहाँ पे मैंने लिख के रखा है male इस site male के लिए है इस site female के लिए मैंने लिख के रखा है दोस्तो धियान से समझी इसको running में आपके marks मिलेंगे 50 आपको जो 50 marks मिलेंगे किस तरीके से आपको running complete करेंगे तब आपको 50 marks मिलेंगे यह मैं बताने वाला हूँ देख लिजे दोस्तो less than 5 minutes अगर 5 minutes से कम ने आप दौर complete करते हैं तो आपको 50 marks दिये जाएंगे अगर 5 minutes से 5 minutes 20 seconds तक complete करते हैं तो आपको 40 marks मिलेंगे उसके बाद 5 minutes 20 seconds से 5 minutes 40 seconds तक अगर आप complete करते हैं तो आपको 30 marks मिलेंगे तो आपको 20 marks मिलेंगे दोस्तो काफी important है अगर 6 minutes से जादा अगर आप लगा देते हैं इस दोड में तो आपको disqualify कर दिया जाएगा एक mile दोडे से पुरुशों के लिए हैं देख लीजे दोस्तो 1.6 km एक mile मतलब male पुरुश इसके बाद दोस्तो running female के लिए female में क्या रखा गया है female महिला दोस्तो less than 4 minutes यहाँ पर देख सकते हैं 4 minutes से कम अगर आप complete कर लेते हैं दोड तो आपको मिलेंगे 50 marks फिर दोस्तो 4 minutes से 4 minutes 20 seconds तक आपको 40 marks दिये जाएगे उसके बाद दोस्तो 4 minutes 20 seconds से 4 minutes 40 seconds तक आपको 30 marks मिलेंगे दोस्तो 4 minutes 40 seconds से 5 minutes तक आपको 20 marks मिलेंगे आप जिस तरीकी से दोड़ complete की जएगा उस तरीकी से आपका यहाँ पर marks credit होगा उसके बाद दोस्तो maximum जो time limit है female के लिए उनके लिए है 5 minutes अगर आप 5 minutes से जादा लगाते हैं आप disqualify होंगे दोस्तो इसके बाद इनको दोड़ कितना है 1 km female के लिए 1 km दोड़ दोस्तो आगे चली हम लोग बात करते हैं गोला फेक के बारे में दोड़ के बाद आप जैसे देख सकते हैं गोला फेक यानि शॉट पूट इस पे आपको क्या करना है male और female दोनों के लिए test आपको देना है दोस्तो पहले तो गोला फेक देख सकते हैं इसमें male के लिए total marks कितना है 25 पचीस marks आपको overall मिलेगे आपको कितना बजन का गोला फेक ने के लिए बोला जाएगा जो यहाँ गोला है वो 16 पाउंड का है और आपको फेकना कितना है 16 फीट तक फेकना है तो दोस्तो इसका weight कितना है देख सकता है 16 पाउंड यानि 7.257 kg 7 दस्यमलब 257 kg का एक लोहे का बॉला आपको दिया जागा उसको आपको फेकना है तो आप देख ले 16 फीट ते 17 फीट तक फेकने पर आपको marks मिलेंगे 9 उसके बाद 17 फीट से 18 फीट तक अगर आप फेकते हैं तो उसमें आपको marks मिलेंगे 13 फिर 18 फीट से 19 फीट तक अगर आप फेकने तो आपको marks मिलेंगे 17 उसके बाद दोस्तों 19 फीट से 20 feet तक अगर आप फेकते हैं तो आपको मिलेंगे marks 21 इसके बाद दोस्तो अगर आप 20 feet तक फेक देते हैं तो आपको marks मिलेंगे 25 less than 16 feet यानि 16 feet से कम आगर आप फेकते हैं तो आपको disqualify कर दिया जाएगा इस case से बाहर आप हो जाएंगे दोस्तो ये टेस्ट में female के लिए कितने marks है अब ये जान लेते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं 12 pound यानि 5.443 kg 5.443 kg का एक गोला आपको दिया जाएगा लोहे का बॉल उसको आपको फेकना है दूर तक कितने दूर तक आपको फेकना है और कितने marks मिलेंगे 12 से 13 feet तक फेकने पर आपको मिलेंगे 9 marks 13 से 14 feet तक अगर आप फेकते हैं तो आपको मिलेंगे 13 marks 14 से 15 feet तक फेकेंगे तो मिलेंगे 17 marks फिर 15 से 16 feet तक फेकेंगे तो मिलेंगे आपको 21 marks फिर 16 feet से 25 feet तक आप 16 feet से जादा अगर 16 feet से जादा अगर आप fake देते हैं तो आपको मेलेगे 25 marks अगर less than 12 feet यानि 12 feet से कम अगर आप fake ते हैं तो आपको disqualify कर दिया जाएगा इसके बाद दोस्तों जो high jump है उसके बारे में जान लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे high jump के लिए male के लिए यहाँ मैंने उपर में लिखा है और female के लिए नीचे male में क्या है अगर आप 4 feet तक अगर आप कुदते हैं देखिए 1,2,3,4 आपको 4 बार कुदना होगा शायद तो 1,2,3,4 यहाँ भी female में भी 1,2,3,4 दोस्तों आप देख सकते हैं 4 feet पहल तो male के लिए 4 feet 13 marks 4 feet 4 inch 17 marks 4 feet 8 inch 21 marks फिर 5 feet से जारा अगर आप कुदते हैं तो 25 marks आपको दिये जाएंगे दोस्तों female के लिए है 3 feet 13 marks 3 feet 4 inch 17 marks 3 feet 8 inch 21 marks 4 feet से जादा 25 marks दोस्तों जैसा यहाँ इतना जादा अगर आप फेकते हैं तो आपको marks बहुत अच्छे तरहीं से बनेंगे 20 से इतना अगर आप फेक देते हैं तो आपके marks जादा आएंगे इसका मतलब है merit के लिए आपको काफी अच्छी वाली तरड़ी महनत करने पड़ेगी तब जाके आप जो test है यहाँ पे इस test को आफ qualify कर पाईएगा दोस्तों यह वीडियो अगर आपको पसंद आये तो इस वीडियो के एक लाइक कीजिए साथी साथ चैनल फे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि यह से गर्मेंट जॉप के अपडेट्स आसानी से समझने और पाने के लिए तब तक के लिए मिलते अगली वीडियो में जै हिंद जै भारत